आप सब जानते हो 19 तारीख को वोट पड़ेंगे और जैसा मुरारी जी ने कहा, ये दौसा loksabha क्षेत्र है, पूरा प्रदेश और पूरा देश ये जानना चाहता है कि 2024 के loksabha चुनाव में दौसा की जनता, बांदीकुई की जनता किसको वोट डालेगी। और मैं आज भाषण आपके बीच में दे रहा हूं, एक congress के नेता होने के कारण नहीं दे रहा हूं, ये भाषण मैं यहां पर दे रहा हूं, एक अधिकार है मेरा, मेरा हक है और आप सब लोगों से निवेदन कर रहा हूं, ये चुनाव देश का चुनाव है। आज प्रियंका जी समय निकालकर आपके बीच में आई हैं अपनी पार्टी के लिए, मुरारी जी के लिए वोट मांगने के लिए, इसलिए कि इस देश और प्रदेश में 10 साल की सरकार का जो काम रहा उसको जनता ने देखा, उसका आंकलन किया और अब मन बना चुके हैं कि बदलाव करना पड़ेगा। आप और हम सभी जानते हैं, जब पहली सरकार बनी, पूर्ण बहुमत की सरकार बनी, वादा जनता से किया था, प्रदेश के लोगों ने राजस्थान की 25 की 25 सीटें भाजपा को जिता दी थी। लेकिन आज 10 साल हो गए, आज नौजवान पूछ रहा है हमारे रोजगार कहां चले गए, महंगाई, बेरोजगारी आसमान छू रही है और भाजपा के नेताओं को भाषण देना है तो वही घिसे पिटे भाषण, हिंदू के, मुसलमान के, मंदिर के, मस्जिद के, हिंदुस्तान, पाकिस्तान और समाचार समाप्त। आप सब लोग जो आज यहां खड़े हो बैठे हो, मैं आप लोगों से निवेदन कर रहा हूं, ये चुनाव रोचक बन गया। रोचक क्यों बन गया? जैसा मुरारी जी कह रहे थे, बहुत सारे भाजपा के नेता यहां पर आ रहे हैं। कौन कौन से मुख्यमंत्री आए? उत्तर प्रदेश के, मध्य प्रदेश के, हरियाणा के, राजस्थान के तो कई बार आए होंगे मेरे ख्याल, और योगी जी, modi जी, राजनाथ सिंह जी, फलाने जी, ढिकाने जी। तो मैंने कहा, मुरारी जी कहते मीटिंग पहले कर लो, मैंने कहा नहीं, अभी चुनाव में 1-2 दिन रहने दो। और इतने सब नेता आ रहे हैं Bjp के, मैंने कोई बड़ी बात नहीं है। और प्रियंका जी का समय लिया था 15 तारीख का, तो मैं जो हर जगह जो बात बोलता हूँ आज बोल रहा हूँ, इतने नेता भाजपा के आ गए, आज प्रियंका जी यहाँ भाषण देंगी बांदीकुई में, दौसा में, तो 100 सुनार की एक लोहार की, तो सब जितने भाषण दे गए सब बराबर हो जाएंगे। और यहाँ हमारे जिले के बहुत नेता हैं जो भाजपा से जीत कर गए हैं, वो गांव-गांव डोल रहे हैं, कोई चावल बांट रहा है, कोई पानी पी रहा है, कोई कसम खा रहा है। तो मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं कि इस loksabha के परिणाम से किसी का कोई मंत्री पद जाने वाला नहीं है। और मैं तो हाथ जोड़ के बोलता हूं, कोई मंत्री पद छोड़ना भी मत, बहुत मुश्किल से मंत्री बने हैं, बने रहना चाहिए।
लेकिन ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है साथियों, और Bjp की सरकार बनी राजस्थान में, हम लोग कामयाब नहीं हो सके। बहुत कम अंतर से congress भाजपा का अंतर 1.5-2% का था। हम अच्छे विधायक जीत कर आए, 70-72 विधायक। लेकिन अब पूरे देश में जहां जहां भाजपा और congress की टक्कर है, मैं कई जिलों में गया हूं, मैं जोधपुर, बाड़मेर, जयपुर, अलवर, माधोपुर, दौसा, हर जगह लोग बदलाव चाहते हैं। और दौसा के लोग, यहां मैं प्रियंका जी को बता रहा था, मेरा पहला चुनाव मैं लड़ा था 2004 में, 20 साल पहले, और आप लोगों ने 1.25 लाख वोट का अंतर देकर यहां से जिताया था, और उस बात का एहसान आज भी मेरे कंधों पर है। और इन 20 सालों में मैं अजमेर से भी सांसद रहा, अभी टोंक से विधायक हूं, लेकिन दौसा के लोगों के ऊपर, बांदीकुई के लोगों के ऊपर मेरा एक विशेष अधिकार मैं मानता हूं। आप लोगों ने मुश्किल समय में मेरा साथ दिया, हमारे परिवार का साथ दिया, पार्टी का साथ दिया, और पायलट साहब के समय से लेके आज तक, जब तक परिसीमन नहीं हुआ था, यहाँ लगातार congress पार्टी जीतती रही। मैं आज आप लोगों से निवेदन करने आया हूं, इस चुनाव में हमें वो ताकत, वो एकता और वो समय याद करना है जब यहां congress का तिरंगा झंडा लहराता था। दुनिया की कोई ताकत यहां आके चुनाव लड़ती थी, बड़े बड़े आके लड़ गए चुनाव, लेकिन congress पार्टी चुनाव नहीं हारती थी। ये loksabha का चुनाव, मुरारीलाल मीणा जी हमारे उम्मीदवार हैं, लेकिन ये चुनाव हम मिलकर सब लड़ रहे हैं। ये हमारा चुनाव है। यहां का जो बटन दबेगा उसमें मेरे भी योगदान रहेगा, मेरा भी उसमें आपको हिस्सेदारी दिखेगी। इसलिए मेरा तो आपसे यही कहना है, अभी चुनाव में 2-3 दिन बचे, हो सकता है 2 दिन में और भी कोई नेता आ जाए भाषण देने के लिए, लेकिन आज मैं विशेष रूप से प्रियंका जी का धन्यवाद करना चाहता हूं। आज शायद संभवतः पहली बार वो बांदीकुई आई हैं, दौसा आई हैं। एक बार जोरदार तालियां से प्रियंका जी का स्वागत करें। और ये वो तालियां नहीं, ताली बजाते रहो, ये जीत की ताली है। मुरारीलाल मीणा जी को संसद में भेजना है दिल्ली में। और मैं दौसा में कह रहा था, आज सविता जी नहीं है, मैंने कहा सविता जी आपके लिए बहुत शुभ है। पहले वो चुनाव लड़ती हैं, कामयाब नहीं होती, फिर मुरारी चुनाव लड़ते हैं, चुनाव जीत जाते हैं। प्रियंका जी, सविता जी चुनाव लड़ी बांदीकुई से, नहीं जीत पाई, फिर मुरारी जी लड़े, विधायक बन गए। दौसा loksabha क्षेत्र में सविता जी को चुनाव लड़ाया 19 में, वो नहीं जीत पाई। अब आपका नंबर आ गया, वो आपका रास्ता साफ करती रहती है जहां जहां वो जाती हैं, और आप जीतते रहते हो। तो आपको पूरी शुभकामनाएं हम सब लोगों की हैं, लेकिन आप मेरा एक बात ध्यान रखना, अभी यहाँ बहुत सारे नेता गांव-गांव डोलेंगे, मैं भी पूरे प्रदेश में घूम रहा हूं, हर जगह congress मजबूत स्थिति में है, लेकिन सबकी नजर टिकी हुई है इस दौसा loksabha क्षेत्र पे। और मेरी बात ध्यान से सुनना, आने वाले समय की राजनीति में, आने वाले समय की राजनीति में अगर हम सब लोग अपनी भागीदारी चाहते हैं, अपना डंडा गाड़ना चाहते हैं, तो दौसा loksabha क्षेत्र से congress को जिताना होगा, जिताना होगा, जिताना होगा।
और ताली बजा के नहीं जीतेंगे, बटन दबाना पड़ेगा। उस दिन सावे हैं, माना है, भात है, मायके गई, ससुराल गई, वोट डालने भूल गए तो पार नहीं पड़ेगी। 19 तारीख को एक एक बूथ पर इस हाथ के निशान पर बटन दबाना है और बटन जोर से दबाना है। अब दबाओगे तो हां बोलो, नहीं तो मत बोलो। दबाओगे सारे के सारे बटन 19 तारीख, आवाज नहीं आए, जोर से बोलो। और सुनो, 19 तारीख को पता नहीं प्रियंका जी कहां प्रचार कर रही होंगी, मैं कहां प्रचार कर रहा हूंगा, लेकिन 19 तारीख को जब सुबह बटन दबे, वो टी करके बोलती है मशीन, ईवीएम की मशीन टी करके, वो बटन इतनी जोर से दबाना, मैं जहां भी देश में मुझे टी की आवाज सुनाई पड़ जाए कि दौसा का बटन दब गया। और मुरारी जी को संसद में भेजना है, हमारे हाथों को ताकत देनी है। मैं एक बार पुनः प्रियंका जी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप समय निकालकर आज हम सबों को संबोधित करने के लिए आई हैं। और प्रियंका जी, मैं इस तमाम जनता की तरफ से, यहाँ बहुत सारे ऐसे साथी हैं जिनको पहले मैं नौजवान देखता था, दुबले पतले थे, अब कुछ का पेट निकल गया, कुछ के बाल धौले पड़ गए, किन्हीं के बच्चे बड़े हो गए, लेकिन ये एक ऐसा परिवार है, दुख और सुख में हम लोग हमेशा साथ खड़े रहे और अच्छे बुरे समय में एक दूसरे का हमने संबल बांधा, एक दूसरे को मदद करी। आज उसी रिश्ते, उसी नाते की दुहाई देते हुए मैं आपसे मुरारी जी के लिए वोट मांग रहा हूं। मुझे पूरा विश्वास है कि 36 कौम के लोग, भूल जाओ ये जातिगत गठबंधन, पत्रकार रोज लिखते रहते हैं, इतने मीणे, इतने राजपूत, इतने गुजर, इतने ब्राह्मण, इतने बैरवा, हम सब 36 कौम के लोग एक मुट्ठी में बंद होकर congress पार्टी को जिताकर भेजेंगे, तिरंगे की लाज रखेंगे। और मुरारी जी ने वो आपने विधायक बना दिया, मंत्री बना दिया, अब एक बार मैंने कह रहे पे सांसद बना दो, आगे हिसाब किताब बाद में करते रहेंगे। तो मैं आप सबका धन्यवाद देना चाहता हूं और बहुत अदब से हम सबके नेता प्रियंका जी को मैं आमंत्रित करता हूं, वो आए और आप सब लोग संबोधित करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, राम राम साहब।